नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर हमारे YouTube channel में आप लोगों का हार्दिक स्वागत है। लेटेस्ट अपडेट निकल कर आई कि सरकारी कर्मचारियों के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी है। कब बढ़ेगी सैलरी, कब होगा डीए का ऐलान? तो दोस्तों, हम आपको सब डिटेल में बताएंगे कि सरकारी कर्मचारियों के जो महंगाई भत्ते में बढ़ोतरी होने वाली है, सरकार उस महंगाई भत्ते का ऐलान कब करेगी और महंगाई भत्ते में बढ़ोतरी के बाद सरकारी कर्मचारियों की सैलरी में कितना इजाफा होगा। तो दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं तो चैनल को लाइक कर दीजिए, सब्सक्राइब कर दीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन को भी बजा दीजिए ताकि गवर्नमेंट या पेंशन से संबंधित जितनी भी न्यूज़ आती है उनकी नोटिफिकेशन आप लोगों के पास तुरंत पहुँच के। तो करते हैं वीडियो को स्टार्ट बिना किसी देरी के। दोस्तों, सितंबर महीने की पहली कैबिनेट बैठक में केंद्रीय कर्मचारियों के डीए हाइक को मंजूरी मिल सकती है। महंगाई के आंकड़ों के हिसाब से इस बार भी डीए में चार प्रतिशत का इजाफा हो सकता है, जिससे सितंबर के महीने की सैलरी में कर्मचारियों को बढ़ा हुआ डीए मिलने की उम्मीद है। दोस्तों, सरकारी कर्मचारियों के महंगाई भत्ते यानी डीए में बढ़ोतरी का बेसब्री से इंतजार हो रहा है। केंद्र सरकार के कर्मचारियों को आने वाले महीने में अच्छी खबर मिलने वाली है। इस बार भी उनके महंगाई भत्ते में अच्छा खासा इजाफा होगा। केंद्रीय कर्मचारियों के डीए में साल में दो बार इजाफा होता है, पहला जनवरी से और दूसरा जुलाई से। जनवरी 2023 से लागू हुए डीए हाइक की घोषणा सरकार ने मार्च 2023 में की थी। सरकार ने महंगाई भत्ते में चार प्रतिशत का इजाफा किया, जिससे डीए बढ़कर बयालीस प्रतिशत हो गया। दोस्तों, कर्मचारियों के महंगाई भत्ते में बढ़ोतरी के हिसाब से जो इजाफा होता है वो डीए हाइक की कैलकुलेशन इंडस्ट्रियल वर्कर्स के लिए महंगाई के आंकड़ों के आधार पर होती है। श्रम मंत्रालय का labour bureau all India consumer price index के आंकड़े जारी करता है। ए आई ए आई सी पी I index के मार्च महीने तक के आंकड़ों आंकड़े आ चुके हैं। तीन महीने के आंकड़े तो आ ही चुके हैं, अब तीन महीने के आने वाले हैं। मौजूदा आंकड़ों के आधार पर दो दशमलव पाँच सात प्रतिशत डीए बढ़ जाना चाहिए। पूरे छः महीने के आंकड़े आने के बाद डीए हाइक की कैलकुलेशन होगी। सूत्रों की माने तो जुलाई से महंगाई भत्ता चार प्रतिशत बढ़ जाएगा। जुलाई से लागू होने वाले डीए के इजाफे को सितंबर की पहली कैबिनेट बैठक में मंजूरी मिल सकती है। इसके बाद सितंबर महीने की सैलरी में कर्मचारियों को बढ़ा हुआ डीए मिलेगा। वहीं साथ ही एरियर का पेमेंट भी होगी। इस समय केंद्रीय कर्मचारियों को बयालीस प्रतिशत महंगाई भत्ता मिल रहा है, जो बढ़कर छियालीस प्रतिशत हो जाएगा। श्रम मंत्रालय ने डीए हाइक की कैलकुलेशन का फॉर्मूला बदल दिया है। मंत्रालय ने डीए के आधार वर्ष यानी बेस ईयर में चेंज किया। श्रम मंत्रालय ने बेस ईयर 2016 बराबर सौ के साथ डब्ल्यू आर आई की नई सीरीज जारी की थी, जिससे उन्नीस सौ तिरसठ पैंसठ के बेस ईयर की पुरानी सीरीज की जगह लागू किया गया। तो दोस्तों, आज के लिए इतना ही। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।